हलो दोस्तों कैसे हो आप लोग उमीद करता हूँ सब एक दम अच्छा होगा दोस्तों इस क्लास के अंदर हम लोग करने वाले हैं क्लास 12 की Macroeconomics का Chapter No.1 और Chapter का नाम है Income Determination and Multiplier मैं आपको Clear कर देता हूँ कि यह कहां पर Locate होता है Unit No.3 जो है Macroeconomics के अंदर उसमें Total हमारे 3 Chapter होते हैं पहला है Aggregate Demand and Related Concepts यह मैं आपको करा चुका हूँ इसके One Shot Revision हो चुकी है नीचे Description में या फिर पहले Comment के अंदर आपको इसका Link बिल जाएगा पहले यह वाली वीडियो देखना उसके बाद ही इस वीडियो को देखो Otherwise आपको समझ नहीं आएगा अगर आपने पहले सी Aggregate Demand बहुत अच्छी से कर रखा है कहीं और से तो कोई ज़रूरत नहीं है अब directly Income Determination कर सकते हो दूसरा Chapter हमारा है Income Determination and Multiplier जो अभी हम करने वाले हैं और इसके बाद जो मैं वीडियो बनाऊंगा One Shot वो बनाऊंगा Access and Deficient Demand की तो यह तीनो जब Chapter हम कर लेंगे तो Unit 3 complete हो जाएगी जिसका मतलब हमारे paper में 12 number एकदम sure shot confirm हो जाएगे यह वीडियो भी एक One Shot वीडियो होने वाली है इसमें पूरा Income Determination and Multiplier में आपको करा दूँगा and please आप इस चीज को समझ लो यह One Shot के नाम पे सिर्फ जल्द जल्दी में बोल के खतम नहीं करूँगा बकाइदा अगर कोई बच्चा पहली बार इस Chapter को कर रहा है उसको समझ आएगा that is my promise provided कि आपने पहले Aggregate Demand and Related Concept बच से ही पढ़ा है मेरी वीडियो से पढ़ा है ठीक है आएए क्या है Income Determination and Multiplier आएए समझते हैं पहले यह जो थियोरी है पूरी यह पूरी Aggregate Demand, Employment, इन चीजों से Related जितने थियोरी है Unit Number 3 की इस पूरी थियोरी को देने वाले जो Economist है बेटा उनका नाम क्या है John Maynard Keynes John Maynard Keynes Economist का नाम है जिन्होंने पूरी की पूरी थियोरी दी है इस वज़े से इस पूरी की पूरी थियोरी को हम लोग क्या बोलते हैं Kinesian, Kinesian Theory की की द्वारा बनाई गई थियोरी Kinesian Theory अब एक बात बताओ मैं आपको एक चीज क्लियर करता हूँ इस चैप्टर में हमारा मकसद रहेगा Equilibrium समझना Equilibrium समझना रहेगा Equilibrium क्या चीज होती है पहले वो समझते है Equilibrium यानि State of being equal किन दो चीजों के equal रहने की हम लोग बात कर रहे है तो देखो And economy is in equilibrium कब, when, aggregate demand जब aggregate demand किसी भी goods and services का equal होगा किस चीज के equal होगा बेटा Aggregate supply के किसी भी period of time में तो उस situation को हम लोग कहेंगे equilibrium And trust me इस पूरे chapter में हम लोग Income determination वाला जो portion है सिर्फ equilibrium पढ़ने वाले है तो देखो, क्या बताया है इन्होंने कि aggregate demand जो है जब aggregate supply के equal हो जाएगा जिस point of time पे उस situation को हम लोग कहेंगे equilibrium situation ठीक है जी अब aggregate demand, aggregate supply क्या चीज़े होती है आपने chapter number 7 में पढ़ा होगा कि aggregate demand is equal to C plus I consumption plus investment होता है और aggregate supply जो होता है वो C plus X यानि कि consumption plus savings होता है अब एक बात बताओ अगर मैं यहाँ C को C से काट दू तो क्या निकल के आजाएगा S is equal to I निकल के आजाएगा यानि कि savings is equal to investment ये एक और approach है इस theory को पढ़ने की तो हम लोग इस chapter में दो approaches पढ़ेंगे टोटल पहली approach क्या है बेटा approach 1 approach 1 is AD is equal to AS और जो approach 2 है वो है S is equal to I approach 2 जो है saving is equal to investment है तो आगे ज़रा आगे चलते है two approaches to determine equilibrium level of income equilibrium level of income output and employment ये तीन शब्द मैं चाहता हूँ अभी अभी प्लीज रट लो income, output and employment बेटा equilibrium level of income यानि कि किस level of income पर हमारी जो economy है वो equilibrium में है यानि कि equilibrium का मतलब हुआ कि aggregate demand और aggregate supply बराबर है कितने income के अंदर दूसरा output कितना output बना दे economy के अंदर बेटा कि aggregate demand और aggregate supply दोनों बराबर हो जाए aggregate supply और output same to same चीज़े होती है तीसरी चीज़ है employment यहाँ पर मैं employment बात करौँ है employment of resources जैसे आप labor की बात कर सकते हो तो कितना employment करें कितनी labor लगें ताकि हमारा aggregate demand और aggregate supply बराबर आ जाए इसलिए income, output and employment प्लीज रटलो income, output and employment बात खतम याद रखना IOE देखो वावल से शुरू हो रहे है तीनों वावल से शुरू हो रहे है income, output and employment तो दो approaches क्या है ADAS approach यानि कि aggregate demand, aggregate supply approach और दूसरी क्या है saving investment approach जिसको SI approach भोलेंगे ठीक है ना? आईए सबसे पहले हम लोग ADAS approach की बात करेंगे बट उससे पहले हमें इस theory की कुछ assumptions पढ़नी पढ़ेंगी मैंने आपको हमेशा बोलाए कि जब भी कोई theory पढ़ते हैं तो उसके लिए हमको कुछ उसके assumptions को ध्यान में रखना होगा अगर आपने class element में microeconomics करी थी तो PPC curve जब आपने पढ़ा होगा उससे पहले आपने कुछ assumptions का ध्यान रखा होगा कि कुछ assumptions हैं उसके बाद ही वो चीज पॉसिबल होती है law of demand जब आपने पढ़ा होगा उसमें भी कुछ ना कुछ assumption थी वैसे ही यहाँ पे जब हम kinesian theory को पढ़ रहे हैं तो इसके लिए भी कुछ चीजों का ज्यूम करना पढ़ेगा and yes that can be asked in your exam आपको पता होना चाहिए ठीक है ना तो सबसे पहला क्या है कि हम determine कर रहे हैं equilibrium output कि कितना output produce करें कि aggregate demand और aggregate supply बराबर आजाए is to be studied in the context of two sector model देखो two sector model हमने chapter 7 भी पूरा two sector में पढ़ा है यानि कि two sector मतला aggregate demand का क्या होता है c plus i plus g plus x minus m यानि कि consumption plus investment plus government expenditure plus net export होता है बट हम इन दो चीजों को ignore करते हैं हम सिरफ two sector model में चल रहे हैं यानि कि consumption और investment इसके अलाबा कोई और चीज नहीं है तो हमें यहां पे यह जो theory पढ़ रहे हैं यह भी हम सिरफ two sector model के अंदर कर रहे हैं जो important point है वो मैंने यह underline कर रखा है दूसरा हम assume करेंगे कि जो investment expenditure है वो autonomous है बिलकुल same to same रहेगा at every level of output chapter number 7 में भी आपको यही चीज मैंने आपको करवाई थी कि हमने 20 लिया था और 20-20-20 हर बार same to same रखा था autonomous मतलब which is not changed with the level of output level of income level of employment ना वो same to same रहेगा तीसरा क्या है कि जो price है economy के अंदर वो constant रहेगा price change नहीं हो सकता सिरफ constant रहेगा as it is रहेगा पूरी थियोरी जब हम पढ़ेंगे उसके दोरान और चौतर पॉइंट क्या है कि यह सिरफ short run में हो सकता है short run के अंदर हो सकता है long run के अंदर हम लोग equilibrium output निकाल ही नहीं सकते है equilibrium output long run में हम नहीं कर सकते है अगर कोई बच्चा confused है तो मैं clear कर दूँ आप ऐसा समझ लो कि output is equal to aggregate supply होता है ठीक है ना कितनी supply करे goods and services की वो हमारा output हो जाएगा आईए अब पहले हम थियोरी की बात करते हैं aggregate demand aggregate supply approach या ADAS approach according to किनेजियन थियोरी वही बात लिखी है equilibrium level of income in an economy is determined when aggregate demand जो की represented by है c plus i curve is equal is equal to aggregate supply अगर मैं बोलू aggregate demand बोलू या मैं बोलू c plus i दोनों एक बात है नहीं है तो कई बार हम aggregate demand ना लिखके हम लोग graph में लिख देते हैं c plus i curve जो कि I don't think कि आपको offend होना चाहिए क्योंकि दोनों same to same बात है AD लिखू left hand side लिख दो या right hand side में लिखा हुआ c plus i लिख दो दोनों एक ही बात तो है इस बात से हमको कोई तकलिफ नहीं होनी चाहिए अब हम लोग क्या करेंगे हमें समझना है कि इस चीज को पहले table में कैसे present करेंगे और दूसरा tabular presentation कैसे करेंगे और दूसरा graph में किस तरीके से दिखाएंगे जैसा मैंने आपको chapter number 7 aggregate demand में मैंने आपको कराया था same to same चीज़ें यहां पर करेंगे पहले table फिर graph और उसमें कोई explanation है तो वो समझेंगे और कोनी कोनी से question बन सकता है तो जहां पर भी chance बनेगा मैं आपको बताता जाओंगा ठीक है ना पूरी बातें आपको ध्यान से सुननी होंगी otherwise paper में आप confused हो जाओगे ठीक है आईए ये वाला table देखो बेटा ये वाला table देखो और इस table को देखके तो मैं कहा रहा हूँ आपको एक चीज यादा आने चाहिए मैंने आपसे chapter number 7 कराने के दौरान एक बात बताई थी और आप एक चीज देखी रहे होंगे कि मैं बार-बार-बार-बार chapter 7 का reference ले रहा हूँ और अभी भी अगर आप लोग बिना chapter 7 की वीडियो देखे चैप्टर देख रहे हो आपको मैं बहुत बुरा लगूँगा बिल्कुल अच्छा नहीं लगूँगा तो please I request कि मेरा bad impression ना पड़े आप जाके वो वीडियो देख लो मज़ा आ जाएगा यार दिल से खुशी होगी तुमको सच बता रहा हूँ 12 मैं से 12 number आएंगे 11 number भी नहीं आएंगे अगर तुमने तीनो चप्टर्स फॉलो कर गे मेरे वाले ठीक है ना अब ध्यान से सुनो मैंने वहाँ पर आपको एक चीज़ बताई थी कि जो हमारी income होती है income को वाई से denote करते है income हमारी 0 से start होती है और 100-100 का gap होता है मैंने आपसे कहा था कि भाई अगले चप्टर में भी same to same चीज़ फॉलो हो गया और देखो फॉलो हो रही है उसके बाद consumption जो है हमारी वो 0 से ना शुरू होगे बैटा 40 से शुरू होगी और 80-80 का gap होगा 80-80 का gap होगा 40 से 120, 120 से 200, 200 से 280 फिर Y हो गया, C हो गया फिर investment नहीं पर देखो investment, investment हमने वहाँ पर 20-20-20-20 लिया था हर बार same रखा था इस बार मैंने book का सीधे-सीधे उठाया संदीप गर का, आप चाहो तो 20 ले सकते हो कोई गुराई नहीं है book में 40 लिखा तो मैंने 40 एस्यूम कर लिया जब same ही रखना है क्या फरक पढ़ता है यार कि 20 है या 40 है ठीक है ना, तो you can take 20 no problem, मैं यहाँ पर 40 लेके चल रहा हूँ तो देखो, 40 है और यह हर दम same रहेगा, क्यों? क्योंकि यह autonomous है फरक नहीं पढ़ता, income कम है, जादा है it will remain same, बिलकुल समझ लो कि Arjun Kapoor की acting की तरह है, कि movie कोई सी भी हो अच्छी हो, बुरी हो, पानी पत हो two states हो, मदब कोई सी भी picture हो, उसकी acting, बिलकुल face जो होता है, expression एकड़म same होता है plain face होता है, बिलकुल, autonomous जो investment है, वो भी same to same है, ठीक है अब आईए, एक नया कॉलम यहाँ पर बन रहा है बेटा, और उस कॉलम को हम लोग क्या कहेंगे, हम कहेंगे employment employment, employment employment of what, यहाँ पर हम लोग employment of resources की बात कर रहे हैं, यहाँ पर resources जो labor होती है, जो आपने पढ़ा होगा, पिछले chapter में, 7th में कि full employment, है न, involuntary unemployment, involuntary unemployment, voluntary unemployment यह जो सारी चीज़े थी, हम यहाँ पर zoom कर रहे हैं कि कितने labor employee किये गए हैं, तो 0 अगर employee किये गए हैं, फिर 10 अगर employee किये गए हैं, 20, 30, 40, 50, 60, यानि कि 0 से शुरू होगा, पर सिरफ 10, 10, 10, 10 का gap दिखाना है आपको, that's it यह एक new table है, बाकि सारी tables हमने पहले कर रखी हैं, अब आईए ज़रा, अगली चीज़ क्या थी, y is equal to c plus s होता है, यह तो अपको पता होगा, y is equal to c plus s, और यह as की equal भी होता है, अगर एक बात उता हो, y is equal to c plus s है, तो s is equal to y minus c होगा, बिल्कुल होगा, तो देखो, y minus c is equal to s, तो 0 minus 40, minus 40 हो जाएगा, 100 minus 120, minus 20 हो जाएगा, 200 minus 200, 0 हो जाएगा, 300 minus 280, 20, 40, 60, 80, and so on, एक बात ध्यान से देखो, जब यह negative होता है, जब savings negative होती है, तो इस scenario के हम लोग क्या कहते हैं, बेटा, याद करो, sir, इसको हम dis saving कहते हैं, और यहाँ पर यह zero हो गए, यह saving, जब zero हो जाती है saving, तो वो break-even point होता है, जहाँ पर आपका जो income है, और consumption है, वो same है, और savings आपकी zero है, उस point को break-even point कहते हैं, साथ के साथ पिछला chapter भी काफी हुद तक revise होता जा रहा है, ठीक है ना, अब ज़रा मेरी बात सुनू, अब इससे मतलब नहीं है, अब हमें AD और AS से मतलब है, क्योंकि हम लोग equilibrium level पता करना की कोशिश कर रहे हैं, और equilibrium level of income कब होगी ADS approach के according, जब aggregate demand, aggregate supply के equal होगा, तो हम कहेंगे भाईया मुबारक हो equilibrium level of income है, equilibrium level of employment है, equilibrium level of output है, तो आईए, AD कैसे निकलता है बेटा, C plus I, AD होता है और C plus S, AS होता है फॉर्मुला तो बच्चों बच्चों को पता है तो हमने क्या करा, C को और I को, प्लस कर दो तो 40 प्लस 80 40 प्लस 80, इक्सिन इक्सिन क्या कर रहो है, थोड़ा सफाई कर दूं क्या ऐसे confused हो रहो है C plus I, 40 plus 40, कितना हो गया 80, 120 plus 40, 160, ऐसी सब को प्लस कर दो, ठीक है AS is equal to C plus S होता है तो देखो, C plus S यानि कि 40 minus 40, 0 120 minus 20 100, 200 plus 0 200 and so on अब आपको इक चीज़ देखने है इक सिंपल सी चीज़ है, इसको observe करो इसको observe करो, यहां से लेके यहां तक, आपका aggregate demand बड़ा है, aggregate supply छोटी है aggregate demand बड़ा है, aggregate supply छोटी है, सिरफ इस point पे, जो aggregate demand और aggregate supply है, वो equal है तो हम इसी point को कहेंगे, कि भाया यह तो equilibrium point है, क्योंकि यहां पे AD is equal to AS है, और equilibrium कभ है, जब 400 is equal to 400 है, और इसके अगर मैं सिधाई में, सिधाई में, सिधाई में आऊं, तो income कितनी है, यह 400 है और employment कितना है, 40 40, या निकी, देखाओ, 400 यह चीज कैं हो जाएगी, यह equilibrium level of income equilibrium level of income इसे कहेंगे कि वो income जो equilibrium level अचीव करने में मदद कर रही है हो equilibrium level of income हो जाएगा और यह क्या हो जाएगा equilibrium level of employment equilibrium level of employment कैं बाद समझा रही है, yes sir समझा रही है और उसके बाद आगे सिलसला चलेगा, तो aggregate supply बढ़ी हो रही है, और aggregate demand छोटी होती जा रही है, तो वो भी equilibrium level नहीं है, उमीद करता हूँ कि आपको इस table पूरी को पूरी समझ आज गई होगी, इस से दा time लगाना मुर्कता होगी इस particular चीज के उपर, अब आईए ज़रा, table हो अब बेटा हम लोग क्या करने बाले हैं, अब हम लोग graph पढ़ने बाले हैं, अब इसके उपर graph किस तरीके से बनेगा, आईए ज़रा देखते हैं, तो सबसे पहले, एक x और एक y axis बन जाएगी, as it is, जैसा हम लोग जानते हैं, यह x axis है, यह हमारी y axis है, अब ज़रा ध्यान सबसे सुनो, x axis पर क्या लेना है, सर आपने हमेश्या बहूला था कि income लेंगे, बेटा अभी भी मैं अपनी बात से नहीं पढ़ रट रहा, income को हम x axis पर लेंगे, बिल्कुल सही, income नहीं, income के साथ दो और चीज़े आएगी, मैंने आपको बताया था, तीन vowels, तीन vowels, आई, ओ i, i, o, e, income, output, और employment, तीनों चीज़े क्या हो जाएंगे, बेटा, x axis पर आपको लिखनी है, in chapter number 8, ठीक है न, और ये consistent रहेगा, throughout रहेगा, don't worry, और उसके बाद, यहाँ पर, अब यहाँ पर हम लोगों को जो लिखना है, वो आप क्या लिखोगे, aggregate demand लिखोगे, aggregate demand, आईए aggregate demand हम लोग y-axis पर लिखेंगे, अब ज़रा ध्यान से देखना, जो आपका, यहाँ से चालू हो रहा है, zero से चालू होगा, income, income बोलू, aggregate supply बोलू, output बोलू, वो आपका क्या होता है, एक 45 degree का angle बनाता हुआ, decline आ जाती है, बिल्कुल सही बात है, aggregate demand जो होती है, वो यहाँ से चालू होती है, क्योंकि zero level of income पे भी, zero level of income पे भी बेटा, aggregate demand एक positive number होता है, but aggregate supply zero होती है, aggregate supply zero पे zero है, इसलिए वो यहाँ से शुरू होगी है, but zero level of income पे, aggregate demand is 80, तो वो यहाँ से शुरू होगी और upward sloping होगी, ऐसे, तो आप इसे लिख लो, यह aggregate demand, AD और इसी को C plus I curve, AD कर्व क कह सकते हैं, जल्द से एक बार लिख लो, लिख लिया, आजओ, अब जरा हम इसके बाद आगे करते हैं, इसमें, इस point को देखो, यह point, इस point को आप क्या लिखोगे बेटा, इसे लिख दो E, और यह क्या है, इसे हम कहते हैं, यहाँ पे, जो aggregate demand है, वो equal है aggregate supply के, यह जो curve है, is equal to C plus S curve भी आप लिख सकते हो, ठीक है न, aggregate demand is equal to aggregate supply, और इसलिए, इस E को हम लोग क्या कहेंगे बेटा, equilibrium लिख, equilibrium point, वो point जहाँ पे AD is equal to AS है, क्योंकि intersect कर भी है, वो equilibrium point हो जाएगा, यहाँ से यहाँ, यहाँ से, इस point से इस point तक, aggregate demand greater than aggregate supply है, कैसे पता चल रहा है से आप इक पा रहा हूँ, इधर देखो, aggregate demand यह देखो, aggregate demand उपर है, यह aggregate demand का उपर है, aggregate supply नीचे है, मतलब AD is greater than AS, उसके बाद, इस point पे, इस point पे बिटा, AD और AS बराबर है क्योंकि intersect कर रहे हैं, और इसके बाद भी अगर continue रहेंगी चीज़े, तो देखो, AS उपर चला गया है, और AD नीचे है, यानि कि, after this point, यहां से लेके, यहां तक, आपका AD is less than AS, लोची है, मैंने यहां पे जितनी चीज़े थी, सारी के सारी mention कर दिया है, जल्दी से, जल्दी से, कर लो, कर लो, कर लो, लिख लो, अब इसके बाद, अब आपको क्या करना है, यह तो चलो मैंने कर दिय इस line को ऐसे ब्रो करते हो, नीचे लाओ, इसे O और यहां पे लिखो Y, क्योंकि income की बात हो रही है, बाई देखो सारी चीज़े यहीं ले रखे है, income बोलू, output बोलू, output और aggregate supply बेटा, एक ही चीज़े होती है, ठीक है न, so don't worry, अब एक बात होता हो, यह जो O Y है, यह O Y, इस इसे मैं क्या कह सकता हूँ, O Y को मैं equilibrium level of income कह सकता हूँ, बिल्कुल कह सकता हूँ, क्योंकि इसी पे क्या हो रहा है, दोनों equal हो रहे है, इसे हम कहेंगे equilibrium level of income, लो बेटा, लिख लो जल्दी से, अब मेरी बात ध्यान से सुनो, अगर AD और AS दोनों equal नहीं है आपस में, यानि क या तो AD greater than AS है, या फिर AD less than AS है, तो ये तो बड़ी problem वाली situation हो जाएगी, क्योंकि अगर aggregate demand is greater than aggregate supply है बिटा, तो buyer बेचैन रहेगा, क्योंकि उसे चितना खरीदना है, उतनी supply नहीं मिल रही है, on the other hand, अगर aggregate demand कम है और aggregate supply जादा है, तो जो supplier या producer वो बेचैन रहेगा, कि या AD is not equal to AS, यानि कि planned AD is not equal to planned aggregate supply, अब मेरी एक और चीज़ सुनो ध्यान से, भाई, जब भी मैं AD बोल रहा हूं, जब भी मैं AS बोल रहा हूं, ध्यान से सुनना, it is a very important thing and it can definitely be asked in your exam, ठीकरन MCQ form आ सकता है, जब भी मैं AD और AS बोल रहा हूं, तो दो तरह की aggregate demand होती है, एक होती है actual अगर मैं simply AD बोल रहा हूं, तो aggregate demand is planned वाली, not actual वाली, ओके, आईए, when planned demand, aggregate demand is not equal to planned AS, then एक process चलू हो जाएगा, किस चीज़ का, अपने आप, एक re-adjustment का process चलू हो जाएगा, और कोई करता नहीं है, nature अपने आप करता है, will start in the economy and output will tend to adjust, output अपने आप उपर नीचे, उपर नी यह था, किसी कारणवर्च वो दुनों equal नहीं है, उनमें से कोई एक बढ़ा या छोटा है, तो फिर क्या होगा, प्रकृती के अंदर, एक re-adjustment का process चलू हो जाएगा, और re-adjustment किस चीज़ का होगा, output का, output या तो कम होगा, या तो output बढ़ा दिया जाएगा, economy के अंदर, और ये तब तक बढ़ेगा या कम होगा, जब तक कि वो वापस से, aggregate demand and aggregate supply आपस में equal ना हो जाए, बात समझा रही है, अब हम लोग आगे वही चीज़े पढ़ने वाले हैं, ये graph is very important यार, प्लीज, इसे अच्छे से कर लो, अब हम लोग आगे चलते हैं, अब पहला, सर, ज तो फिर कैसे readjustment होगा, क्या ये पेपर के लिए important है, देखो, star की power 5, मैं maths कभी अच्छा student हा, तो 5 star अगर लिखना है, तो 5 star बनाने से अच्छा है कि star की power 5 कर देता हूँ, ठीक है ना, बना 5 star, 5 star important है, ये और इससे अगला topic भी, AD greater than AS, या AD less than AS, अब ध्यान से सुनो क्या हो अगर आपकी planned spending, spending बोलू, तो demand एकी बात है, planned demand, aggregate demand या planned AD कुछ भी बोलो, is more than planned output, output मतला aggregate supply, ये चीज़े समझने होंगे, तो फिर क्या होगा, then C plus I curve, C plus I curve बोलू या AD curve बोलू, AD curve, एक ही चीज़ है, क्योंकि aggregate demand is more than AS, यानि कि C plus I, AD and C plus I are one and the same thing, तो C plus I curve lies above 45 degree line, absolutely, ये देखो, ये वाली line, ये उपर लाई कर रही है, AD curve, AD line बोलू ये C plus I curve बोलू, ये 45 degree वाली line के उपर दिख रही है, तभी AD is greater than AS, भाई ये मैंने easy language में मैं यहाँ पे लिख सकता था, बट अगर paper में difficult language में आ गया होता, बाहरी तो खलत कराव हो जाती, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको थोड़ा सा layman ना करके, मैंने इसे complicate करा है, जो book के अंदर दे रखा है, as it is लिखा है, वरना मेरे पस बड़ा अच्छा option था, मैं इसे असान language में कर सकता था, बट उसे असान language का फाइदा क्या कि यहाँ तो हो जाएगा, paper में ना होग वाल से, यानि कि consumer और firms मिलकर खरीदना ज्यादा चाहते हैं, aggregate demand करना ज्यादा चाहते हैं, और जो firms बेचने वाली है, वो उतना बेचना नहीं चाह रही है, अब क्या होगा, इसकी वज़े से, जो planned inventory है, अब मान लेते हैं, जो supplier थे, या producer थे, जो aggregate supply कर रहे थे, उनके पास जो inventory इतनी पड़ी हुई थी, इतनी inventory पड़ी हुई थी, पर अब क्या हो रहा है, market में demand बहुत जादा है, तो जितनी inventory ये लोग assume करके चल रहे थे, inventory कम हो जाएगे ये नहीं हो जाएगे, क्योंकि इसमें से समान निकल के market में विखने लगेगा, ये लोग सोच रहे थे कि हमारे पास 100 unit बची रहे, पर जिस 100 unit कहां बची हुई है inventory, हमारे पास तो सिर्फ 70 बची हुई है, अब हम लोगों ने सोचा था कि 100 बचेगी पर 70 बची हुई है, तो हमें वापस 100 करने के लिए क्या करना पड़ेगा inventory को, और produce करना पड़ेगा, हम क्या करेंगे, to bring back the inventory back to the desired level, desired level was 100, actual हो गई थी 70, तो हम वापस से उसे 100 पर लाने के लिए क्या करेंगे, और production करेंगे, firms would resort to increase in employment and output, by labor बलाएंगे, आजाओ जल्दी से काम करने वालो, आजाओ, जो भी voluntary employment चाहते हैं, आजाओ, output बनाओ, और तब तक बनाओ, जब तक aggregate demand वापस equal ना हो जाए aggregate supply के, and there is no further tendency to change और इसके बाद हम change नहीं करेंगे, जैसे 100 unit हो जाएंगे, desired level of output आचाएगा, उसके बाद हम रुक जाएंगे, वीडियो पॉस करो, फटा फट से इसको रटा मार दो, अभी के अभी, तुम्हें मेरी कसम, then अगला आजाओ, सर, उल्टा case बताओ, अगर aggregate demand, less than aggregate supply के, सर, यह व aggregate demand is less than aggregate supply, जो हाम बिल्कुल सही बात है, when AD is less than AS, तो C plus I curve जो है, वो नीचे आजाएगा, किसके 45 degree line, यानि कि AS के नीचे आजाएगा AD curve, जिसका मतलब क्या है, कि consumer and firms, मिलकर भी, कम buy कर रहे हैं, buying less goods, जितना firm are willing to produce, जितना produce करना चाह रहे हैं, उससे कम वो buy करना चाह रहे है अब इसकी वज़े से क्या हो जाएगा, जिहांजी देखो, यह जो firms के पास, firm चारी थी, कि at the end of the month, let's suppose at the end of the month, हमारे पास सिर्फ 100 units बची हो, 100 units की inventory हो, बट कोई खरीदी नहीं रहे, तो यह 100 units की inventory है बेटा, यह कितनी हो गई वापस से, 150 units हो गई, क्योंकि हमें लगा था अब सरदर्द हो गया, सप्लायर का, क्यार करू तो करूं क्या, उसलिए का मशीन बंद करवाओ, यह लेबर है, माफ करो यार, सामने डिमांड नहीं आ रही है, प्लीस यार, आप वापस जा सकते हो, जब जरुत होगी आपको बुला लेंगे, यानि कि क्या करेंगे, आउट Employment भी कम कर दे, Output भी कम कर दे, तब तक, जब तक वापस से ADAS के Equal ना आ जाए, और उसके बाद हमें कोई चेंज नहीं करना है, there is no further tendency to change, tell me guys, समझ आया, नहीं आया, प्लीस बताओ, इतना मुश्किल टॉपिक है यह, अगर आपको समझ आ गया है, अभी लाइक करो, अगर Allmost वही है, ठीक है ना, आये समझते हैं कैसे, according to this approach, क्या होगा, SI approach के according, equilibrium कभ होगा, जब saving और investment आपस में equal हो जाएंगे, तो उस level पर हम लोग क्या कहेंगे, कि भहिया, equilibrium level of income या output है, तो equilibrium level of income is determined at a level where planned, sir, planned saving, sir, अच्छा देखो, मैं बोलू planned, या मैं बोलू x end, x end, एक ही बात है, ये use करते हैं, x post या फिर actual वाला use नहीं करते हैं, please, request है, कर ले न, mcq मैंने देखा था, ठीक है न, आज आता है, is equal to planned investment, okay, s is equal to y, समस्ते हैं इस चीज को भी, कैसे होता है तमाशा, sir, इसका भी table है क्या, हाँ भाई, table तो हर चीज का है, आउ ज़रा देखें, यहाँ पे देखो क्या है, भाई, income, 0 से शुरू होगी, 100-100 का gap होगा, 100-100 का gap होगा, consumption, 40 से शुरू होगी, 80-80 का gap होगा, sir, एक ही ची ही हो जाता है, तो क्या हो जाएगा बेटा, 0-40, minus 40, 100-120, minus 20, 200-200, 0 and so on, अब उसके आद हमें क्या करना है, savings हमारे पास है, investment हमारे पास है, बेटा, equilibrium level क्या है, जहाँ पर saving is equal to, investment हो जाए, यानि कि यह equilibrium level है, और यहाँ से यहाँ क्या है, कि आपकी जो investment है, वो greater than savings है, और यह जहाँ पर savings जो है, वो greater than investment है, तो ना तो ऊपर equilibrium है, ना तो नीचे equilibrium है, equilibrium कहा है, बीच ओ बीच, जहाँ पर savings और investment आपस में बराबर है, एक मिनट का break ले रहा हूँ, अब दोस्तों, यह जो हमने table समझी है, अब इसी का, अगर हम लोग कर्व एक बार सीख जाए, तो मज़ा यह रहा, यह क्या है हमारा, तीन चीज़े आएंगे बेटा, इस चेप्टर में, एक सेक्सिस पर तीन चीज़े आएंगे, क्या क्या आएंगे, जल्दी से बोलो, I, O, E, income, output, तीसरी चीज़ जल्दी से मेरे साब बोलो, employment, बहुत बढ़िया, और यहाँ पर क्या चीज़ आ जाएगी, यहाँ पर आ जाएगी, savings, अब savings है, थोड़ा सा, एक काम करो बेटा, इसको नीचे लो, ऐसे नीचे कर लो, यहाँ पर लिलो, savings, savings, savings आ गए, ठीक है जी, savings का जो कर्व बनेगा, वो क्यासे बनेगा, जुन्दी से देखो, यहाँ से, बेटा, negative से स्टार्ट होगा, स्वार कैसी बात करो, negative बाते मत करो, बाई देखो नो, zero level of income पे, savings minus 40 थी, 100 थे भी बेटा, वो minus 20 थी, बढ़ हाँ बाद में, वो zero हुगा, saving का कर्व, पिछले chapter को जिसने करा है, वो पता होगा, यहाँ से चालू होगी, और ऐसे जाएगी, इसे हम लोग SS मान लेते हैं, ठीक है न, और यह जो portion हुआ करता था, इसको हम लोग क्या कहते थे, dis saving वाला portion होता था, जब savings minus में है, तो हम उसे dis saving कहते थे, अब ज़रा ध्य से देखिए, savings ये बन गई, saving curve, अब investment भी बनाना पड़ेगा है नहीं बनाना पड़ेगा, बिल्कुल बनाना पड़ेगा, क्योंकि savings और investment को बराबर दिखाना है, मेरी बाद ध्यान से सुनो, investment कर्व कैसा बनेगा, एक straight line बनेगी, ऐसे करके, ये, 40 है, जैसे let's suppose, 40 है investment, और ह ये, point of equilibrium, और यहां पर क्या है, saving is equal to investment है या नहीं है बिल्कुल है, बात समझा रही है, saving is equal to investment है या नहीं है, बिल्कुल है, और देखो, जहां पर ये दोनों equal है, इस level पर जो income है, ये 400, इसे equilibrium level of income बोलेंगे, जैसे हम अगर पिछले में चले जाएं, यहां पर देखो, यहा दो दिख रहूं, किसी के अंदर, अगर ADAS approach निकाल रहे है, ADAS approach निकाल रहे है, ADAS भी हाँ, इक्वल है, बट अगर savings investment approach लगाएंगे, तो देखो, यहां पर ये दोनों भी इक्वल है, यानि कि same level of income, same level of employment में ही आपका, चाहे ADAS approach लगाओ, चाहे SI approach लगाओ, एक ही बात है, बिल्कुल सेम बात है, ठीक है न, अब जरा आजओ, इसके बाद, मैं अगर इसी के ऊपर, ध्यान से देखो, अगर इसी के ऊपर मैं पिछला वाला कर्व बनाओ, जो वो वाला था, मैं चीज दिखाना चाहता हूँ यार, यह आपकी 45 डिग्री लाइन है, यह आपका AS, या फिर C प्लस S कर्व हो जाएगा, और यह आपका, अरे नहीं यार, यह वाला, यह वाला आपका AS कर्व हो जाएगा, यह AD, और C प्लस S कर्व हो जाएगा, यह क्या हो जाएगा, जहाँ यह दोनों एकक्वल है, इसका इकलिब्रियम, तक बढ़ जैना देखना, इसका इकलिब्रियम और इसका इकलिब्रियम, बिल्कुल, same level of income पे है यह नहीं ह इतना ही समझना था इसके अंदर अब जैसे हमने बेटा पिछले में करा था कि अगर saving is equal to investment है तो बहुत अच्छी बात है सब कुछ equilibrium पर है but sir what if what if saving is not equal to I यानि कि या तो savings is greater than I या फिर savings is less than I तो मैं आपको एक चीज clear कर देता हूँ जैसे AD वाला आपने पढ़ाता न ADAS का कि plan inventory कम हो जाएगी plan inventory बढ़ जाएगी same to same है नहीं किन होता आओ देखलो अगर saving आपकी more than investment है तो भाई क्या होगा एक economy अपने आप एक readjustment पर प्रोसेस चालू कर देगी readjustment होगा और तब तक होता रहेगा कि जब वापस से यह दोनों जाके equal ना हो जाए तब तक तो देखो if plan saving plan saving is more than what plan investment ठीक है इसका मतलब क्या है it means that households are not consuming as much as the firms expected them to यानि कि ध्यान से सुनो अच्छा देखो Y is equal to C plus S होता है मेरे बाद ध्यान से सुनना है important है Y is equal to C plus S है यानि कि अगर किसी income बंदे की income 100 rupees है तो या तो वो से consume करेगा या वो से save करेगा correct है? ठीक है हम लोग सोच रहते plan saving कितनी होगी let's suppose 40 होगी plan saving हम लोग सोच रहते कि plan saving 40 होगी but plan saving हमारी कितनी होगी 60 होगी अगर आपने plan saving 60 कर दी तो consume आपने सिर्फ कितना होगा? 40 किया होगा? बिल्कुल और अगर हम consume 40 करेंगे तो जो demand है वो भी कितने की होगी? सिर्फ 40 की होगी? क्योंकि AD is equal to C plus I होता है AD is equal to C plus I होता है अगर हमने consumption कम करी है तो overall aggregate demand भी कम होगी या नहीं होगी? बिल्कुल होगी अब अगर aggregate demand कम हो जाएगी तो भाई जो inventory होगी हमारे पास वो ज़्यादा बची होगी या नहीं होगी? क्योंकि demand होई नहीं है तो ये वाला case किसके तरह बन जाएगा? जब आपका aggregate demand is less than aggregate supply ये वाला case बन जाएगा बिल्कुल same to save जब planned saving is more than planned investment इसका मतलब जब households हैं वो consume नहीं कर रहे हैं उतना जितना form नहीं expect किया था जिसकी वज़े से जो हमारे पास inventory बची हुई है वो बढ़ जाएगी हमारे desired level से भी जादा हमें लगा ता सिरफ 100 unit बचेंगे हैं पास को महीने का end में पर भाई 300 unit बची हुई है क्योंकि कोई consume नहीं कर रहा कोई demand नहीं कर रहा अब इस unwanted inventory को कम करने के लिए खतम करने के लिए form क्या करेगी कहेगी भीया प्लीज employees से माफ करना कुछ दिनों के लिए आपको जाना पड़ेगा हम आपको effort नहीं कर सकते है exactly जो इस time पे चल रहा है आप देख रहे होंगे layoffs हो रहे हैं बहुत जादा Google, Meta, Facebook जो है Amazon, सारी companies, Infosys दबा के क्या कर रही है लोगों को निकाल रही है क्यों कर रही है क्यों कर रही है क्योंकि demand ये market में to reduce the production जब तक वापस से savings और investment आपस में equal ना हो जाए and then उसके बाद एक बार मैं side हो जा रहा हूँ जल्दी से इसको pause करके अभी रोख पढ़ लो बाद का चक्करी मत रखो अब अगर आपका savings less than investment है यानि कि आप savings कम की जा रही है उतने से जितने हम सोच रहे होंगी अगर savings planned savings से कम हो रही है इसका मतलब consume जादा हो रहा है अगर लोग save कम कर रहे है मतलब क्या कर रहे है खर्चा जादा कर रहे है खर्चा जादा कर रहे है मतलब demand जादा कर रहे है और अगर demand जादा करेंगे तो फिर हमारी inventory कम पड़ेगी if planned saving is less than planned investment it means households are consuming more and saving less कर रहे हैं जितना form expect कर रहे हैं उससे जिसकी वज़े से जो planned inventory है वो fall हो जाएगी, गिर जाएगी desired level से भी अब वापस से हम क्या करेंगे, हम employees से बोलेंगे आज़ा मित्रो, वापस से रण भूमी में, कूदने का time आ गया है दबा के काम करना, over time काम करना अब to bring the inventory back to the desired level firms क्या करेंगी plan to increase the production जब तक कि savings and investment वापस से equal ना हो जाएं क्योंकि हम अपने equilibrium level of income equilibrium level of output को miss कर रहे हैं तो economy भाई बड़ी ढीट है आप कितना भी कोशिश कर लो वापस से, आपस में equal करने में ही believe करती है, चाहे adjustment हो या ना हो, क्या बात समझा गई अब दोस्तों जो अगला topic हमारा निकल के आता है वो है equilibrium level, क्या बात कर रहे हैं सरी अगला topic कैसा हुआ, अभी तक यही करते हैं, हम बिल्कुल करते हैं बड़ एकटीपरियम लेवल के अलगलग प्रकार होते हैं ठीक है ना, तीन तरीके equilibrium level होंगे, एक होगा हमारा full employment equilibrium level और एक होगा हमारा over full employment level equilibrium, तीन अलगलग levels में हम लोग operate करेंगे, full employment level under employment level और over full employment level. Sir, क्या paper के लिए important है? पूछो मत कितना important है. भाय, अंकर important है. शायद 100% आपके paper में आएगा. ठीक है ना? 100%. Almost certain है. ठीक है ना? अब लड़ने मत लग जाना अगर ना आए तो, भाई, मैं assuming कर सकता हूँ. और आप प्लीज इसको छोड़ने की गलती नहीं करोगे. इतना दूर तक आगए हो यार, तो यह क्यों नहीं कर रहे हो? ठीक है न? आओ ज़रा. According to classical economist, equilibrium level जो है, income का, वो attain होगा सिरफ full employment level पे. Full employment level पे. क्योंकि that is, there is absence of involuntary unemployment. However, as per the kinesian theory, equilibrium level can be achieved at है. अब मेरी बाद ध्यान से सुलू. दो तरह की economist होते हैं. Classical economist हो जाते हैं हमारे Adams पे वगरा. पहले के जो economist थे, वो यह मानते थे, कि अगर equilibrium level achieve करना है, तो वो सिर्फ और सिरफ full employment level पे ही हो सकता है. full employment का मतलब है, कि जितने resources हैं हमारे पास. मतलब जितने labor हैं, let's suppose जितने labor हैं हमारे पास इस time, हमने सारे के सारे labor लगा दिया हैं. और employment का मतलब क्या था? who are willing to work, able to work at the existing wage rate. जितने लड़के काम करने के लिए तयार हैं, काम करने लायक हैं, existing wage rate पे सब लोग नोकरी पे लगे हुए हैं और उस level पे, अगर AD और AS equal हो रहे हैं, तो हम कहते हैं full employment equilibrium हैं. तो सिरफ उस पे ही equilibrium होगा, otherwise नहीं होगा ऐसा classical economist कहते थे. बट फिर नई theory, over the time क्या हुआ, evolution हुआ. और classical economist का नाम काट के किनेजियन ने अपनी theory दी, नहीं सर है, एक नहीं, तीन अलग-अलग level पे हो सकता है. और कैसे हो सकता है, आई ये एक बड़ दीपते हैं. तो पहले हम लोग समझेंगे, what is full employment level equilibrium? तो देखो, बड़ एक सिंपल सी चीज है. इसका मैं graph से ही आपको समझाओंगा. graph पे बिटा, हमेशा नीचे क्या आजाएगा? I-O-E income अरे, I-O-E output 35 employment. ठीक है न? ये क्या हो जाएगा? हमारा 0 हो जाएगा. और यहाँ पे क्या हो जाएगा? ये aggregate demand is equal to C plus I ले दो यहाँ पे है. अब मेरी बात ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो, ये हमारा क्या बनता है? ये एक 45 degree की line बनाएगा, output की और ये हमारा ऐसा बनेगा. ये aggregate demand है. कोई दिक्कत बिल्कुल नहीं है. अब मेरी बात ध्यान से सुनो, यहाँ पे जो ये equilibrium अचीव हुआ है, ये equilibrium जो अचीव हुआ है, हमारे पास इतने ही resources थे हैं, हमारे पास actually इतने ही resources थे हैं, और ये जो equilibrium, ये अचीव हुआ है, इसे हम कहेंगे, ये full employment equilibrium है. Full employment equilibrium है. इसका मतलब क्या है? थ्यान से सुनो, real life में एक situation में आपको बता रहा हूँ, कि हमारे देश में, जितने लोग, जितने employees, मतलब वो लोग, तीन तरीके लोग, those who are willing to work, those who are able to work, at the existing wage rate. तीनों conditions fulfill करने के बाद, अगर किसी इंसान को employment मिल रखा है, कोई भी इंसान खाली नहीं बैठा है, इन तीन conditions को पूरा करने के बाद, तो हम कहेंगे, economic के अंदर full employment है. और अगर full employment मिलने के बाद, aggregate supply और aggregate demand equal हो रहे है, then इससे खुबसूरत situation हो इनी सकती, बैटा, यह राम राज्जी है, ठीका ना, इसे हम कहेंगे full employment equilibrium, it refers to a situation when aggregate demand equal है, किसके, aggregate supply के, और यह वाखुशी हो रही है, at full employment level, और मुभारक हो, सबको, सबको क्या मिला हुआ है, employment मिला हुआ है, और इस case में, there is no involuntary unemployment, involuntary unemployment जो भी मैंने आपको समझाया है, वही होता है, ठीका ना, और involuntary unemployment अगर आपको नहीं पता, तो please, पिछले chapter की जो वीडियो में आपको बोल रहा हूँ, बार-बार, देखो, सब कुछ समझा जाएगा, मुझे बताने की ज़रुती नहीं पड़ेगी, यह हो गया, आजाओ ज़रा, यह ध्यान से देखना, यह O, Y, यहां से लेगे यहां तक, यह हमारा जो income, यह output या employment level है, इतना employment level है, यह हो गया, फुल employment वाला, अब अगला देखो, अंडर employment इकली प्रेम का मतलब क्या है, ध्यान से सुनो, अगर मैं इसका graph बनाओ बेटा, तो देखो, पिछली graph जितना ही आपको बनाना है पहले को, वही, income, output, employment, जीरो, aggregate, यह बन गई 45 डिगरी का अंगल वाली लाइन, और यह बन गया हमारा, AD is equal to C plus I, ठीक है जी, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, यह जो point है, यह तो किसका है, equilibrium का है, कौन से equilibrium का, फुल employment equilibrium का, बट अब जो equilibrium है, यहाँ establish नहीं हो रहा है, यह देखो, इससे कम होना चाहिए, यह जो point है बेटा, यह तो फुल employment का है, बट हमारा थोड़ा सा कम, यानि कि जितना employee हो सकता है, उससे थोड़ा कम, यानि कि यहाँ पर आ रहा है, यानि कि आपको क्या करना पड़ेगा, AD आपको नीचे आ जाएगा, अंडर employment में मतलब क्या, अंडर मतलब नीचे, AD को नीचे ले जाओ, और अब यहाँ पे, जहाँ पे AD और AS आपस में क्या करने है, इंटरसेक्ट करने हैं, जहाँ पे AD और AS आपस में, इंटरसेक्ट करने हैं बेटा, यह point, अब ही मेरी वीडियो की रिकॉर्डिंग चले रही थी, कि power saving mode चालू हो गया था, क्योंकि मैं लैप्तॉप को charger में लगा रखा था, और पूरी वीडियो खराब हो गई आगेगे 10 मिनट की, तो कोई दिक्कत नहीं है, मैं आपको यहीं से शुरू कर रहा हूँ, अब ज़रा ध्यान से देखना बेटा, क्या था कि full employment equilibrium हमारा इस point इपे बन रहा था, और under full employment देख रहे हो, पूरा employment करना है, तो यहां से यहां तक का होगा, under full employment देखो यहां तक, सिर्फ इतने resources employee करके भी, अगर aggregate demand और aggregate supply बराबर हो रहे हैं, तो हम इसको क्या कहेंगे, कि यह under full employment equilibrium है, और इसके अंदर हमारा जो है, prior to the full employment level होता है, यानि कि full employment level इधार है, इससे पहले ही, F.E. से पहले आ रहा है, prior to full employment level, ठीक है ना, और यहां पर आपका involuntary unemployment होने के chances होते हैं, यहां पर involuntary unemployment हो सकता है, अब इसके बाद हम last पर चलते हैं, that is over full employment equilibrium, इसका मतलब क्या है, पहले बाद यह एक hypothetical situation है, hypothetical, hypothetical मतलब, वास्तिविक जीवन से इस बाद का कोई लेना देना नहीं है, थियोरी में पढ़ना अच्छा लगेगा, बट reality में यह चीज पॉसिबल नहीं है, कैसे कह रहे हो सर, आउज ज़रा देखो, बिल्कुल same to same, income, output, employment, और यहां पर aggregate demand बनेगा, curve पहले तो इतना, लो, यह AD बन गया, यह AS बन गया, यह वाला जो point है बेटा, यह वाला जो point है, यह हमारा point पर equilibrium हो जाएगा, over full employment है, under full employment होता, तो AD नीचे आजाता, under, under, over है तो AD उपर चला जाएगा, तो देखो dotted line आप तहां बनाओगे, उपर बनाओगे, यह AD था, तो यह AD 1 हो जाएगा, अब ध्याण से देखो, AD और AS, आपस में, कहां पर intersect कर रहे हैं? यहां पर intersect कर रहे हैं, यहां पर, यह point मान लेते हैं G, मान लिया point G है, और आप इस point को क्या कहोगे? इसे कहोगे कि यह over full employment equilibrium, यह point है, यह full employment equilibrium है, यह over full employment equilibrium है, और हम कहेंगे, कि over full employment equilibrium बाद में आता है full employment equilibrium ठीक है ना और इसका अब समझाने का मतलब क्या है हमारे पास 100 ही employment के लिए labor है 100 ही लोग है resources है जिने हम employee कर सकते है maximum इस स्याधा लोगी नहीं है और ये कह रहा है कि भाई अगर तुम 100 से जाधा यानि कि 120 लोगों को employee करोगे तो aggregate demand और aggregate supply बराबर आ रहे है तो एक बेवकुफ ना हो ये theory बनाने वाले तो एक बार बताओ इन रियल लाइफ अगर 100 ही लोग है काम करने वाले तो क्या 120 लोग काम कर सकते हैं नहीं कर सकते भाई अभी बच्चे पैदे करेंगे भी तो भाई कम से कम वो 15 साल लगेंगे होने काम करने लाइक बनने के लिए तो वो possible नहीं है तो इसलिए मैंने इस हाइपोथेटिकल कहा इट रफिर्ल्स तो अशिवेशन वैन टिंद्मांड इककोल है किसके एग्रिगीर्गे अशप्लाई के बियॉंड वियॉंड फुल इंप्लोईमेंट लेविल काम बियॉंड ट कर् 시क厦्द करनेंगें of investment multiplier last topic है जल्दे से खतम करते हैं investment multiplier क्या होता है पहले तो ये समझ लेते हैं तो paper के लिए very very important है इस चीज को समझ लेना investment multiplier एक बात कहता है कि अगर किसे economy के अंदर investment हुई है कोई भी investment हुई है जब मैं investment कहता हूँ तो मतलब कोई capital good capital asset तयार हुई है जैसे कि road, flyover hospital, school कोई भी ऐसी चीज जितने रुपे की investment हो रही है उतने रुपे की तो income generate होती है यानि कि अगर मैं 100 रुपे का let's suppose मैं अपना घर बना रहा हूँ बेटा मैं अपना पूरा घर बना रहा हूँ एक investment कर रहा हूँ तो इस घर को बनाने में जो labor लगी होगी उसकी income होगी नहीं होगी जिससे मैंने raw material खरीदा होगा उसकी income होगी नहीं होगी architect की income होगी बिल्कुल होगी तो जितनी investment होती है उनके उतनी income होती है बट investment multiplier एक बात बोलता है कि अगर आपने लेट सपोज 100 रुपे की investment करी है तो income जो generate होगी वो सिरफ 100 रुपे की नहीं होगी 100 रुपे से कई गुना ज़ादा income generate होगी और ये कई गुना ज़ादा वाली जो situation है इसी को हम multiplier कहते है कि investment multiply होती है यानि कि investment multiplier को पहली बाद denote किस से करते हैं के से formula क्या है delta y upon में delta i delta y मतलब change in income और इस case में हम बलकि change को कहेंगे कि increase in income कि income increase कितनी हुई है upon में increase in investment increase in investment यानि कि let's suppose सिरफ example ले रहाँ कि जो investment हुई है बेटा वो 100 रुपे से increase हुई है तो जो income increase होगी वो 100 रुपे से नहीं होगी let's suppose 500 रुपे से income increase होगी तो भीया कितना गुणा income generate हुई है 5 times ना तो ये 5 क्या हो जाएगा multiplier हो जाएगा कि अगर जितने रुपे की investment होगी उसके 5 गुणा income generate होगी this complete thing is investment multiplier k का एक formula तो मैंने आपको यहाँ पे लिखवा दिया numerical में काम आएगा दो और formula है 1 upon में 1-npc और last है k is equal to 1 upon में nps ये formula तो आपको पता चल गया इन तीन formula को यूज़ करके आपके multiplier के questions अराम से होगे इसके बाद जो अगला topic है वो है working of investment multiplier 12-15 minute time आपको लगेगा उस topic को करने में तमीद से गर आप करने चलोगे तो उसकी मैंने already एक video बना रखी और उसमें मैंने अपना 100% दे रखा है उस video को मैं नीचे comment section में ही pin कर देता हूँ या फिर अभी just video end होने वाली होगी तो आपको नीचे thumbnail दिख जाएगा वहाँ पर आप उसको press करना और वहीं से आप उस video को देखो और chapter आपको वहीं पी complete हो जाएगा प्लीज ये काम आप कर देना क्योंकि दुबारा कराऊंगा उस energy से नहीं करा पाऊंगा तो ये video यहीं पे end होती है I wish you all the very best अच्छे से महनत करो maths का paper अगर किसी बच्चे का खराब हुआ है उसे दिल पे मत आने दो eco में महनत करो marks लाओ और अपने parents को proud feel कराओ अभी के लिए सरफ इतना ही मिलते हैं अगली वीडियो में bye bye and take care